एक, यात्रा के दौरान अंगूठी पहनें। चाहे आप शादीशुदा हो या नहीं, शादी की अंगूठी पहनकर यात्रा करें। यह महंगा होने की जरूरत नहीं है। यह बताने के लिए बस एक दिखावा है कि आप अकेले नहीं हैं और अकेले यात्रा कर रहे हैं। दुर्भाग्य से कुछ पुरुष अपने सामने खड़ी महिला की तुलना में एक काल्पनिक पुरुष का अधिक सम्मान करेंगे। दो, पुरुषों के उत्पाद खरीदें। पुरुषों के वर्ग में खरीदने पर कुछ चीज़ों की लागत कम होती है और वे बेहतर काम करती हैं। उदाहरण के लिए, पुरुषों के रेजर महिलाओं की तुलना में सस्ते होते हैं। एकमात्र अंतर यह है कि वे गुलाबी या बैंगनी नहीं हैं, जो जाहिर तौर पर शेविंग अनुभव को बेहतर बनाता है, ऐसा नहीं होता। अक्सर केवल खुशबू और पैकेजिंग ही भिन्न होती है, फिर भी उत्पाद एक ही होता है। तीन, एक होम अलोन कार्ड ले जाएं। यदि आपके साथ कुछ होता है तो यह कार्ड लोगों को बताएगा कि आपके घर में कोई, चाहे बच्चे हों या पालतू जानवर, अपनी सुरक्षा स्वयं नहीं कर सकता और वापस लौटने के लिए आप पर निर्भर है। बस कार्ड पर नोट कर लें कि जब तक आप घर वापस नहीं आ जाते तब तक अपने बच्चे की देखभाल की व्यवस्था करने के लिए किससे संपर्क करना है। चार, आभूषणों को तिनके से पिरोएं। अपनी जंजीरों को तिनकों में पिरोकर और अखबार से कसकर अपनी आगामी छुट्टियों की तैयारी करें। इससे सामान खोलने में बहुत कम परेशानी होगी और आपके आभूषण उलझने से बचेंगे। पाँच, गर्म पानी में गुच्छेदार मस्कारा डालें। बस मस्कारा ट्यूब को एक कप गर्म पानी में डुबोएं और अगर यह चिपकना या सूखने लगे तो इसे कुछ मिनटों के लिए भीगने दें। छह, जूतों को शावर कैप्स में पैक करें। अपने कपड़ों को गंदा किए बिना अपने जूतों को एक बैग में रखना सूटकेस पैक करने की कई चिंताओं में से एक है। अपने जूतों को अच्छी तरह से लपेटने के लिए शॉवर कैप का उपयोग करें, जिससे वे पैकिंग के लिए तैयार हो जाएं। सात, अपने फोन केस में पैसे रखें। यदि आप अपने फोन और उसके केस के बीच कुछ पैसे रखते हैं तो आपके पास हमेशा कुछ आपातकालीन नकदी रहेगी। हालांकि यदि आपके पास स्पष्ट फोन केस है तो इस हैक का उपयोग न करें, क्योंकि यह जेबकतरों को आकर्षित कर सकता है। आठ, अपने पसंदीदा पेय पदार्थों को बर्फ के टुकड़ों में बदल दें। वांछित पेय को बर्फ की ट्रे पर डालें और अपने पेय को बिना पानी डाले ठंडा रखने के लिए इसे जमा दें। उदाहरण के लिए, आप आइस्ड कॉफ़ी बनाने के लिए फ्रोज़न कॉफ़ी क्यूब्स का उपयोग कर सकते हैं।